नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका। मैं नितिन श्रीवास्तव स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं बच्चों कि आप सब अच्छे से होंगे। मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं एक बहुत ही कमाल का टॉपिक C language का, और उस टॉपिक का नाम है बच्चों array. आज का टॉपिक क्या है? आज का टॉपिक है जिसको कि आप डिस्कस करने चल रहा हूं आपके साथ, C language, जो कि दुनिया की शायद मोस्ट पावरफुल लैंग्वेज है, <clears throat> उसका लेटेस्ट टॉपिक जिसकी मैं बात करने जा रहा हूं array. Array क्यों पढ़ाना जरूरी है <clears throat> पहले तो ये जान लीजिए, क्योंकि सी का निर्माण <clears throat> किसने किया था ये आप सबको पता होगा। उन्नीस सौ बहत्तर में मिस्टर डेनिस रिची साहब ने किया था। Who develop C? Mister Dennis Ritchie साहब ने किया। तो जब डेनिस रिची साहब ने सी का निर्माण किया ना, तो कुछ दिनों तक तो बड़ा अच्छा लगा, लेकिन एक समय पर आकर उनको ये फील हुआ या उनकी टीम को ये आभास हुआ कि यार स्टूडेंट्स को या कहें यूजर्स को जो सी का यूज कर रहे हैं, अगर उनको उनको ज्यादा इंफॉर्मेशन को मेमोरी पर रखना होगा, यानी अगर उनको बल्क में इंफॉर्मेशन को, बल्क मतलब समझते हैं आप ना, लार्ज अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन को अगर मेमोरी पर रखना होगा, मिसाल के तौर पे मिसाल के तौर पे अगर हंड्रेड स्टूडेंट्स का हंड्रेड स्टूडेंट्स का एज को ही मेमोरी पर स्टोर करना होगा तो वो कैसे करेंगे? क्या हंड्रेड स्टूडेंट्स की एज को स्टोर करने के लिए वो हंड्रेड डिफरेंट वेरिएबल्स बनाएंगे क्या? मतलब ऐसी प्रॉब्लम उनको उन्होंने फील की या उनको इनपुट मिलना शुरू हुआ होगा मार्केट से कि यार कैसे ये मैनेज होगा, इतने ज्यादा स्टूडेंट्स का डेटा अलग अलग वेरिएबल में बनाना, उसको स्टोर करना, उसको मेंटेन करना, उसको यूज करना, यह आसान टास्क नहीं था। तो डेनिस रिची साहब और उनकी टीम को लगा कि ऐसी समस्या का एक समाधान होना चाहिए कि कोई एक ऐसा वेरिएबल हो जो कि एक से ज्यादा वैल्यूज को कंटेन कर सके, और वहीं से वहीं से कॉन्सेप्ट का जन्म हुआ। किस कॉन्सेप्ट का जन्म हुआ? एरेज का जन्म हुआ। array का मतलब बेसिकली होता क्या है? कॉन्टिन्यूअस। कॉन्टिन्यूअस या हिंदी में जिसे आप कहते हैं लगातार। बेसिकली इसका सही प्रोनाउंसिएशन है बच्चों array, यानी कुछ लगातार इंफॉर्मेशन जहां मिले उसी को कहा, जैसे कहते हैं ना array ऑफ इंफॉर्मेशन।
तो array का जो बच्चों डेवलपमेंट हुआ, जो सोच थी, उस सोच के पीछे वजह यही थी कि लगातार कुछ कॉन्टिन्यूअस जानकारी या बल्क में इंफॉर्मेशन को मेमोरी पर स्टोर करना हो तो क्या करेंगे। वहीं से ईजाद किया था डेनिस रिची साहब की टीम ने array का। और आइए बताता हूं अब मैं array है क्या। अगर आपसे कोई पूछे कि what is this array, तो आप कह सकते हैं it is collection of, ये क्या है? It is collection of similar data types. बच्चों array क्या है? कलेक्शन है किसका? सिमिलर डेटा टाइप्स का। Array is the collection of similar data types, या कुछ लोग इसको आइटम्स भी कहें तो गलत नहीं होगा। यहां एक शब्द याद रखिएगा, सिमिलर। सिमिलर शब्द बहुत महत्वपूर्ण है, यानी अगर array आप बना रहे हो, सी ही नहीं लगभग हर लैंग्वेज में, तो वहां पे similar word is very important. मैं क्यों बार बार सिमिलर पर जोर दे रहा हूं? क्योंकि अगर array बनाओगे आप तो उसमें अगर आपने टेन नंबर्स को स्टोर करने की कोशिश की तो वो टेन नंबर्स या तो ऑल क्या होंगे, इंटीजर्स होंगे, या ऑल क्या होंगे, फ्लोट्स होंगे। आप ऐसी array नहीं बना सकते कोई टेन के साइज की जिसमें पांच तो तुम चाहोगे इंटीजर रख दें और पांच ही तुम चाहोगे क्या रख दें, फ्लोट्स रख दें। ये नहीं पॉसिबल है, ये कतई पॉसिबल नहीं है, याद रखिएगा। ये अलाउड ही नहीं है सी के कंपाइलर के द्वारा कि आप कोई ऐसी array का निर्माण करें जिसमें कि सारे के सारे डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स हो। array का मतलब ऑलवेज, array <clears throat> का मतलब क्या है कि ऑलवेज वो किस तरह की एलिमेंट्स होंगे, सिमिलर डेटा टाइप्स होगा। उम्मीद करता हूं यहां तक बात समझ में आ रही होगी। अब आइए कितने प्रकार की array आप सी में बनाएंगे तो पहले ये भी देख लीजिए। टाइप्स ऑफ array, देखिएगा array आप जो बनाएंगे, एक तुम बनाओगे जिसे हम कह रहे हैं सिंगल डायमेंशन, और दूसरा जो तुम बनाओगे जिसे हम क्या कह रहे हैं, मल्टी डायमेंशन। दो प्रकार की array आप सी में क्रिएट कर सकते हैं, एक सिंगल डायमेंशन और दूसरी जिसे आप क्या कहते हैं, मल्टी डायमेंशन array कहते हैं। अब प्रश्न उठेगा सिंगल डायमेंशन किसे कहेंगे, तो देखिए array जो होती है ना, array दो चीजों से मैनेज होती है, एक रो और दूसरा क्या, कॉलम। अभी आपको चित्र के माध्यम से भी समझाया जाएगा। array दो तरीके से बच्चों मैनेज होती है, एक रो से और दूसरा कॉलम से। सिंगल डायमेंशन में क्या होगा, सिंगल डायमेंशन array में क्या होगा तुम्हारा कि आर रो सी कॉलम में कोई एक वैल्यू कांस्टेंट हो जाएगी। कांस्टेंट माने फिक्स हो जाएगी, चाहे तो रो चाहे तो कॉलम। ऐसी array क्या कहलाएगी? Single dimension array. जैसे मिसाल के तौर पे अगर आपने, मैं स्ट्रक्चरल उसका दिखा रहा हूं, कोई array ऐसी बनाई ए आर, अभी बनाई कैसे ये बाद में, यहां देखिए कितने साइज हो गई, तीन तीन छह। तो यहां बताइए बच्चों, रो आपकी एक है तो यहां पर रो कितनी है, वन हो गई। कॉलम कितने हो गए, सिक्स हो गया। ये सिंगल डायमेंशन है। इसी का दूसरा स्ट्रक्चर देखिए ऐसे, यहां पर क्या है, यहां पर आपका फिर इसका नाम मान लीजिए ए आर है, एक दो तीन चार पांच। तो यहां पर क्या हो गया बच्चों, आपकी रो कितनी हो गई, पांच, लेकिन कॉलम कितना हो गया, वन। तो यहां पर कॉलम कांस्टेंट हो गया। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, हॉरिजॉन्टल जो होता है वो आपका रो है और वर्टिकल जो होता है आपका, वर्टिकल क्या होता है, कॉलम्स होते हैं। तो ऐसी array जहां पे रो या कॉलम में कोई एक कांस्टेंट हो और कोई एक वेरिएबल हो, ऐसी array को हम लोग बच्चों सिंगल डायमेंशन array कहते हैं। और मल्टी डायमेंशन array किसे कहोगे आप, जरा देखो, multi dimensional array. Multi dimensional array में क्या होगा, both row and columns are variable, यानी दोनों बदलेंगे, कांस्टेंट कोई भी नहीं होगा। मल्टी डायमेंशन array को array is called, उसे और किस नाम से जानते हैं बच्चों, मैट्रिक्स भी हम कहते हैं। क्या कहते हैं, मैट्रिक्स। देखिए कुछ इस टाइप की, यहां पर क्या है, कितने रो है भाई, एक दो तीन, कितने कॉलम है, तीन। तो आप कह सकते हैं तीन बाई तीन की ये क्या है, मैट्रिक्स है, या कहा जाए तो डबल डायमेंशन तुम्हारी क्या है, array है। तो array एक बहुत ही कमाल का विषय है सी में। क्यों हम लोग array का निर्माण करते हैं, ताकि हम मल्टीपल आइटम्स को मेमोरी पर, प्राइमरी मेमोरी पर बच्चों स्टोर कर सकें। अब आइए देखिए प्रॉपर्टीज क्या होती हैं तुम्हारे array की।
Properties of array, ये ध्यान देने की जरूरत है कि array की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं। पहली विशेषता array की फर्स्ट कि it is collection of similar, ये क्या है तुम्हारा बच्चों? कलेक्शन है सिमिलर डेटा आइटम्स का, एक जैसे डेटा आइटम्स, पीछे भी मैंने आपको बताए। It is based on static memory allocation. या स्टैटिक मेमोरी एलोकेशन का क्या मतलब है? स्टैटिक मेमोरी एलोकेशन का मतलब है कि तुम्हारी array जब आप प्रोग्राम कंपाइल करते हो ना, कंपाइल टाइम पे ही बन जाती है, यानी पहले से ही आपको array को फिक्स हो जाता है कि कितने साइज की बनेगी और आप उसमें किसी प्रकार का बनाने के बाद कोई परिवर्तन नहीं कर सकते। याद रखिएगा ये कलेक्शन है सिमिलर डेटा आइटम्स का, पहले भी समझाया, और ये बेस्ड है किस पर? Compile time memory allocation technique पर। कंपाइल टाइम का मतलब पहले से प्रोग्राम के कंपाइलेशन के दौरान ही हमें यह बता देना है कि array कितने साइज का है, उसकी साइज फिक्स हो जाती है और फिर आप उसमें ना एक पॉइंट का घटा सकते हैं ना एक पॉइंट को बढ़ा सकते हैं। तो ये देखिए दो कुछ खास बातें। तीसरा क्या है? It is stored on contiguous memory location. बच्चों ये एक array की बहुत कमाल की प्रॉपर्टी है। क्या प्रॉपर्टी? कि ये लगातार मेमोरी लोकेशंस पर, रैंडम नहीं होता। यानी एक ब्लॉक अगर सौ पे है तो दूसरा एक सौ दो, फिर एक सौ चार, लगातार लोकेशंस पर जाकर स्टोर होता है। ये तो कुछ खास बातें हो गई। कैसे डिक्लेयर करेंगे आप array को? How to declare. तो देखिए array को डिक्लेयर करने का तरीका क्या है। डेटा टाइप बताएंगे आप। सबसे पहले array का नाम बताओगे, फिर उसकी क्या दोगे, साइज बताओगे। एक तरीका ये है। ये तरीका किसके लिए? सिंगल डायमेंशन array के लिए। ये बिलोंग करेगा किसके लिए? Single dimension. एक तरीका। दूसरा, डेटा टाइप फिर आप क्या देंगे, array का नाम, और फिर क्या दोगे, रो बताओ और कॉलम बताओगे। ये आपका कौन सा हो गया, मल्टी डायमेंशनल array. दोनों array का डिक्लेरेशन का तरीका मैंने आपको दिखाया। अब आइए जरा सा एग्जांपल देखिए एक छोटा सा, I N T A R of five. देखो बच्चों, ये तुम्हारी एक array बन रही है पांच साइज की, ए आर इसका नाम है zero one two three four. ये क्या है जो zero one two three four, it is called index. और array का जो इंडेक्स है ऑलवेज स्टार्ट्स फ्रॉम कहां से शुरू होगा, जीरो से। तो बच्चों जाएगा कहां तक, एन माइनस वन तक जाएगा। यहां एन माइनस वन, एन क्या है, array की आपकी साइज कहलाएगी। तो अगर जीरो से चलेगा तो पांच में से एक गया, कहां तक जाएगा, ये होगा आपका इंडेक्स। ये तो हो गया आपका सिंगल डायमेंशन array. और अगर आपको मल्टी डायमेंशन बनानी है, दूसरा एग्जाम्पल देखिए, I N T data type, array का नाम, मान लीजिए आपने कह दिया चार बाई चार। बच्चों देखिएगा ये चार क्या है, रो होगा, ये चार क्या होगा, कॉलम। तो इसका भी तुम्हारा वही बनेगा, एक दो तीन। ये देखिए ए आर जीरो एक दो तीन, जीरो एक दो तीन। यहां पर चार तुम्हारी क्या है, रो है, चार तुम्हारे क्या है, कॉलम्स है। और बच्चों नियम वही है, नियम क्या है कि starting from zero and goes to n minus one. तो देखिए ये हो गया आपका कुछ परिचय, संक्षिप्त सा परिचय कि array क्या है, कितने प्रकार से हम उसको बना सकते हैं और क्यों array को उपलब्ध किया C language में, ताकि हम मेमोरी पर मल्टीपल वैल्यूज को बच्चों स्टोर कर सके। तो होपफुली आपको array का कुछ परिचय आज की क्लास में, आज के वीडियो में बच्चों मिला होगा। कंप्लीट वीडियो के लिए आप ज्वाइन कीजिए हमारे ऐप को, डाउनलोड कर सकते हैं यूनिक ग्रुप के ऐप को फ्रॉम गूगल प्ले स्टोर। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बच्चों आपको लिंक्स मिलेंगे, आपको नंबर्स मिल जाएंगे, कॉल करके कंप्लीट कोर्स के बारे में जानकारी ले सकते हैं। तो यदि आप पूरा कोर्स कंप्लीट ज्वाइन करना चाहते हैं तो आइए हमारे साथ, हमारे चैनल से जुड़िए और वीडियो पसंद आए तो अवश्य उसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। तो thank you very much, हम लोग लगातार आपके साथ जुड़ते रहेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।